nagpur शहर में इन दिनों ठगी के मामलों में इजाफा होता नजर आ रहा है। शातिर ठगों के नए नए पैतरे इस तरह है कि उन्हें समझ पाना मुश्किल होता जा रहा है। उसी प्रकार एक सेवानिवृत्त कर्मचारी से NIT की जमीन बेचकर एक करोड़ बावन लाख की ठगी की गई है। खुद NIT के अधिकारी होने के बावजूद उस पर कई धांधली करने का रिकॉर्ड दर्ज है।
NIT के मालिकी की जमीन बेचकर सेवानिवृत्त अधिकारी से डेढ़ करोड़ रुपए की ठगी किए जाने का मामला सामने आया है। सक्करदरा पुलिस ने ठगी के सूत्रधार NIT के निलंबित कर्मचारी को धर दबोचा है। उसके दो साथी फरार है। गिरफ्तार निलंबित कर्मचारी अनिल अजाब राव ठाकरे उम्र 55 वर्ष, जूना सुबेदार लेआउट और उसके फरार साथी मुख्तार आलम मोहम्मद अली ओम साईनाथ नगर और नाजिम अली सैयद अली आशीर्वाद नगर निवासी है। सूत्रधार अनिल ठाकरे विवादित व्यक्ति है। वह NIT में स्थापत्य अभियंत्रिका सहायक यानी सीईए के पद पर कार्यरत था। नौकरी पद पर रहते हुए उसने कई गड़बड़ी की है। इसके चलते अब तक उसे 3 बार निलंबित किया जा चुका है। करीब 8 साल पहले वह अंतिम बार निलंबित हुआ था। वह खुद को NIT का अधिकारी बताकर लोगों को धोखाधड़ी का शिकार बनाता था। स्नेहनगर वर्धा रोड निवासी 70 वर्षीय गजानन देवलीकर सेवानिवृत्त सरकारी अधिकारी है। ठाकरे ने अपने दोनों साथियों के माध्यम से देवलीकर को फंसाया। उन्हें खुद को NIT का अधिकारी बताया। ठाकरे और उसके साथियों ने देवलीकर को बताया कि उमरेड मार्ग स्थित जाफरी हॉस्पिटल के पास NIT का 6000 वर्ग फुट का प्लॉट है। ठाकरे ने यह प्लॉट अपने नाम पर होने का बताते हुए उसे बेचने की इच्छा जताई। ठाकरे ने खुद के नाम के फर्जी दस्तावेज देवलीकर को दिखाते हुए उसे विश्वास में लिया। देवलीकर प्लॉट खरीदने के लिए तैयार हो गए। उन्होंने दिसंबर 2018 से अब ठाकरे और उसके साथियों को एक दशमलव बावन करोड़ रुपए दिए। इसके बाद ठाकरे द्वारा प्लॉट की रजिस्ट्री करने का इंतजार करने लगे। उनके लगातार तकादा करने पर भी ठाकरे टाल मटोल करता रहा। इससे देवलीकर को शक हुआ। देवलीकर ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। सक्करदरा पुलिस ने धोखाधड़ी का मामला दर्ज कर ठाकरे को गिरफ्तार कर लिया है। बताया जाता है कि ठाकरे के रैकेट में NIT के कुछ अधिकारी कर्मचारी भी शामिल हैं।
अ, याच्यामध्ये पोलीस स्टेशन सक्करदराला दोन सौ दोनशे सत्तावीस ऑब्लिक तेवीस भादवी कलम चारशे सहा चारशे वीस चारशे अडुसष्ट चारशे पासष्ट चारशे एकाहत्तर चौतीस प्रमाणे गुन्हा नोंद करण्यात आलेला आहे. याचा प्राथमिक चौकशी क्राईम ब्रँच युनिट चार nagpur यांनी केलेली आहे आणि त्यांच्या चौकशीत दखलपात्र गुन्ह्याचा तक्रार निष्पन्न झाल्यामुळे सदरचा गुन्हा फिर्यादीच्या जबाबावरून नोंद करण्यात आलेला आहे. याच्यामध्ये फिर्यादी यांना एन आय टीचे प्लॉट विक्रीला आहेत असे सांगून प्रत्यक्षात कुठल्याही प्लॉटची त्यांना विक्री न करता एन आय टीच्याच मध्ये कार्यरत असणारा एका कर्मचारी असणाऱ्या व्यक्तीने आणि त्याच्यासोबतच्या दोघांनी फसवणूक केलेली आहे. फसवणुकीची रक्कम एक कोटी बावन्न लाख असे निष्पन्न झालेली आहे. याच्यामध्ये अधिक तपास चालू आहे. इतर आरोपी अटक करणे अजून बाकी आहे आणि अधिक सखोल तपास याच्यामध्ये सुरू आहे.
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ माहीन पठान की रिपोर्ट।